नमस्कार दोस्त Modern Decorator के नए वीडियो में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि 10x10 की रूम में कजारिया टाइल्स लगाने के खर्च कितना पड़ता है एक रूम के आप खर्च कितना पड़ेगा 10x10 का अगर हमारे पास रूम है बिहार में क्योंकि अलग को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें तो चलिए अब हम आप वीडियो को सुरू करते हैं 10x10 की जो रूम है उसमें अगर आप कजारिया की टाइल्स लगाते हैं तो वह लगभक साथ बॉक्स टाइल्स आपकी लगेगी जो कि एसकार्टिंग सहीत अपकी सा इंच की स्कार्टिंग आपको चारो साइट दीवाल में हो जाएगा तो अगर 800 रुप्य बॉक्स के हिसाब से ले ले तो जो बिहार में रेट है उसी के हिसाब से लगभग बता रहे हैं बाकि अलग-अलग मतलब जीला में अलग-अलग रेट है तो चलिए 800 रुप्य बॉक उसका रेनिंग फूट लेता है इधर का लेवर कोश्ट तो 140 स्कौर फिट का लेवर कोश्ट हो जाएगा 1680 रुपे और 10 बॉक्स टाइल्स मतलब 140 स्कौर फिट टाइल्स लगाने में जो सीमेंट लेगी अगर उसी में सीमेंट की बात करूं तो वो लगभग आपको तीन ब रुपे के हिसाब से अगर तीन बॉला सीमेंट की रेट जो ले तो यह बारा सो रुपे हो जागा और उसमें एक केजी ग्रॉट लाएगा जो की जोईंट भरने का काम आएगा तो अगर जोईंट भरनेंगे तो 100 रुपया का लगभग एक केजी का ग्रॉट आएगा और अगर टोटल जोड़े इस सब को कलकुलेट करके तो लगभग 980 रुपया आपको पर रूम का खर्च पढ़ रहा है कजारिया टाइल्स का ब्रेंडेट टाइल्स में बात करो अगर इसी में आप अगर लोकल नन ब्रेंट की टाइल्स लगाएगा तो उसकी खर्च तोड़ा इससे कम परेगी लेकिन टाइल्स जब भी लगाएं ब्रांट का ही लगाएं टिकाऊ रहती है तो तीराण में 180 रुपया 930 रुपया और अगर इसी में आपको पूरे घर की जोड़ना है कि पूरा घर में लगभग की कितना खर्च होगा तो लगभग आपको 70 रुपया पर स्कॉर फिट आपको पूरे घर के हिसाब से जोड़ अगर आपका 1000 स्कॉर फिट में आपका घर बना हुआ है तो अगर आप उसमें टाइल्स लगाना चाहिएगा तो उसको 70 से गुना कर लिए 70 हजार रुपया आपको लगेगा 70 रुपय पर स्कॉर फिट माटेरियल मिस्टरी कॉस्ट और टाइल्स सहीत जो है 70 रुपय पर स्कॉर फिट लगभग एवरेज में बता रहा हूँ बिहार में पढ़ता है टाइल्स लगाने का कॉस्ट वो भी ब्रैंडेड टाइल्स अगर लोकल टाइल्स लगाते हैं तो थ रुपय पर बोक्स हमारे छेत्र में मिलती है और अधर अधर ब्रैंट कॉस्ट लिए